Hello traders welcome to LSFLU मैं हुद इपन गोगई आज हम बात करेंगे zinc उसका pivot point support and resistance market trend or market range आज देखेंगे आज zinc daily में किया होसकता है उसका उपपर भी हम बात करेंगे घड़ हम बात करेंगे क्या देखेंट कि उसका उसका बात करेंगेöt उसका वार कि रचस्पपत पयास समान प्हास समान नन conve far खा भी हम इतन नहता छत है भाब है तो मुझे लगता है फिर से एक बार मौविंग एवरेस के आसपास जा सकता है तो लेकिन यहाँ पर एक बात देख सकता है आप यह जो लोवर पॉइंट है जैसे आप 152 मोविंग एवरेस एक बार सपोर्ट बना के उपर गया था यहां से थूड़ा करेक्शन दे सकता है यह 50 150 मोविंग एवरेस्ट थोड़ा निचे आ सकता है देली में तो अगर हम 30 मिनट में देखे तो 30 मिनिट में आप देख सकता है ए मर्के जो फेले आप देख सकता है है ए जो हायर प्वेंट था उसको ब्रेक आओट कर पर फिशे नीचे मुझे लगता है तो फाइप मिनिट में देख सकता है यहां पर ट्राइक किया था यहां चे जो यहां पर जो रिजिस्टेंट था यहां पर यहां के सपोर्ट बुना तो फोर शापोर्ट हुआ चार बार तो इसको यह सपोर्ट को तो अगर तो पाये तो मुझे लगता ही 200 मोभींग आपर जैस पाज जाएप में फिर से ऊपर जाने के कीजिस्ट करेगा यहां पर जिंक में तो अगर आप यहां पर जिंक को भाई लेना चाहता है तो अगर आपको मिले तो आप भाई में जा सकता है और शारे healthy price ने अगर… प्रिवियूस high जैस स ऐ acne principal को ब्रेक आउट किया तो उसमें आप बाइ जा सकता है उफर के लिए जा सकता है एराउंट 1.95 के लिए तो फेले आपको यह एक ओन्फर्म कर लेना चाहिए मरकेट कौन साइड में ब्रेक आउट तोर पाएगा तो इसका हिशाब से आप बाइ जा सकता है जिसे अब एक सकते हैं मैंने रेजिस्टेंट सपोर लाइन दाल दिया और मैंने रेजिस्टेंट यहाप एक रेजिस्टेंट लाइन दिया हुआ है तो इसको ब्रेक आउट करें तो आप बाय में जा सकता है ठीक है So I hope you enjoy this video. If you like this video please like and subscribe. Thanks for watching.